हेलो असलाम वालेकूम नमस्ते माव रयान खान और लोग मुझे प्यार चे राजा बुलाते हैं अम्मा क्या है ने ग्रिजलीन देना तो अभी टाइम हो रहा है साड़े तीन और हमने सब को कॉल करके नीचे बुला लिया है वो नीचे आ गए होंगे अब तक शायाद आ गए होंगे पता है नहीं तो फिर चलते हैं नीचे फिर डिसाइड करते हैं कहा जाना है अभी हमारी बाइक नीचे इसलिए चल के जाना हमारे उबैद भाई या हमारे फर्दीन भाई तो अभी सब कॉलोनी में आ चुके सिर्फ श्वेब बचा उसे तोड़ा काम था तो वो लेट हो गया तो उसके लिए वेट करते फिर निकलते तो हमाइटी काप याप याप यापी तो हम ऐसे कहते पिंपरी फॉरेस्ट चबके हमने अपने इससे पहले वाले वॉड्स में बताया था कि हम पिंपरी फॉरेट भी जरूर आएं गे लेकिन यहीं बताया था कि नेस्ट वाली वीडियोदी यह लहारा कुछ प्लैन नहीं था कि यहा पर जाएंगे वहा पर जाएंगे, तो हमने जैसे इस प्लैस को देखा तो हमें तभी पता चल गया. इसलिए हम यही रुप केंगे. और इस जगह को पिम्परी फॉरेस्ट के अलावा कहते है कारंजास और इस जगह को पिम्परी फॉरेस्ट के अलावा कहते है कारंजास सोहर्ड वाइड लाइफ सेंचुरी इस फोरेस्ट की जो डिटेल्स हो मैं नीचे डिस्क्रिप्चन में विकिपेडिया का पेज देदूंगा लिंक देदूंगा मैं तो फिर इस जगा की डिटेल भी देदूंगा तो आप देख सकते हो मुझ अपक्रश सकते हो इस जगह की एक खास बात है यहाँ पे ब्लैक बग्स बहुत पाए जाते हैं पिंफ्री फॉरेज जाके ना थोड़ी सी गलती से मिस्टेक हो गई हमसे हमें नहीं पासा था वहाँ पे जाने के लिए पर्मिशन लगती है तो फिर वहाँ पे दो-तिन अंकल लोग आ गए थे तो फिर वो अंकल लोगों ने हमसे कहा कि यहाँ पे आने के लिए पास लगती है और पर्मिशन लगती है तो फिर हमने अंकल से बात की हमने कहा कि हमने कहा कि हमें पता नहीं था यहां पर आने के लिए पर्मिशन लगती है या पास लगती है हम निकाल के आते और फिर उन्होंने हमसे यह भी कहा कि आगे से ध्यान रखना ऐसा नहीं होना चाहिए तो हमने कहा ठीक है तो फिर हम वहां और वापिस इस ब्रीच पे आ गये यह ब्रीच को जानते होंगे इससे पहले वाले व्लॉग में बता है हमने यह ब्रीच तो फिर वहाँ पर अगर आप जाओंगे तो पास निकालनी होती हो जानी की वैसे आप जानी सकते ठीक है हमें पता नहीं था इसलिए हम चले गएते टाइम पास करके फोटोज वगएरा क्लिक करके हम निकल गए अपने घर के लिए तो अभी बज़रे शाम के छे और हम घर पे पहुँच चुके यहाँ पे जाधा टाइम करने को नहीं मीला क्योंकि वहाँ पे आंकल लोग आगे थे जाने तो जितना भी टाइम स्पेंड किया बहुत मज़ए कि तो फिर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हो कमेंट कर सकते हो या सब्सक्राइब करके परपल अर्मी में जॉइन हो सकते हो तो फिर मिलते हैं अगली कहाईनी के साथ तब तक के लिए जुड़े रहो परपल इस लाओ एंड आई परपल यू और